तो दोस्तों, भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर को दुबई जैसा तैयार करने के लिए भारत सरकार लगातार प्रयास कर रही है, जहां पर अब भारत के energy sector को modernisation infrastructure development technology के तर्क पर तैयार किया जाएगा और भारत के अलग-अलग राज्यों में जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है और जो भी टेक्नोलॉजी मौजूद है वो अब पहले से भी कई गुना ज़्यादा एडवांस होने वाली है। जहाँ पर अभी Madhya Pradesh को टारगेट किया गया है और recently union power minister R K Singh ji ने अनाउंस किया है कि एमपी गवर्नमेंट के लिए 13,000 करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे, जिससे modernisation infrastructure development किया जा सके इन energy sector. जहां पर ये जानकारी रिसेंटली एक मीटिंग में दी गई थी, जहां पर मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan और भी कई बड़े अधिकारी मौजूद थे। और अगर आपको बताएं कि modernisation infrastructure क्या है, तो रोड, हाईवेज, एयरपोर्ट और पोर्ट, ये सारी चीज़ें आज से 10 साल पहले भी होती थी और अभी भी मौजूद हैं, लेकिन तब में और अब में काफ़ी ज़्यादा चीज़ें चेंज की गई हैं। ऐसे अगर एग्जांपल हम पोर्ट के बारे में लें तो वहाँ पर जितनी भी क्रेन्स मशीन इस्तेमाल की जाती हैं वो ज़्यादातर डीजल से ऑपरेटेड होती हैं, तो इन सब चीज़ों की जगह इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स इस्तेमाल किए जाएंगे और जितने भी एयरपोर्ट्स होंगे उन सभी को सोलर पावर से ऑपरेट किया जाएगा। इसी के साथ में रोड और हाईवेज में जो कंक्रीट की क्वालिटी है उसको काफ़ी ज़्यादा एडवांस किया जाएगा। पब्लिक सेफ्टी के लिए बहुत सारी चीज़ें डेवलप की जाएंगी। इसी के साथ में चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को लगाया जाएगा और इसी के साथ में चीज़ों को इतना ज़्यादा एडवांस किया जाएगा कि दुनिया का ध्यान यहाँ पर आकर्षित हो और वो बड़ी से बड़ी इन्वेस्टमेंट कर सकें। जिसके लिए पावर मिनिस्टर ने कहा कि प्रदेश के अंदर इलेक्ट्रिसिटी की कमी नहीं है, कुछ गिनी चुनी जगह हैं जहां पर इलेक्ट्रिसिटी पहुंचनी बाकी है या फिर कहें ऑलमोस्ट पहुंच चुकी है। बाकी जहां पर ज्यादातर फैक्ट्रीज है वहां पर इलेक्ट्रिसिटी की कोई भी शॉर्टेज नहीं है और नए नए सोलर प्लांट्स भी लगाए जा रहे हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जा सके। इसी के साथ में सिंगल विंडो सिस्टम जैसी चीजें भी अब आएंगी, जिससे कंपनियों को इन्वेस्टमेंट करने में, अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाने में और प्रोडक्शन करने में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। सो ये है मॉडरेशन इंफ्रास्ट्रक्चर की छोटी सी डिटेल्स। इसमें बहुत सारी चीजें होती हैं, लेकिन इस अपडेट को समझने के लिए इतनी चीजें काफी हैं। सो इस 13,000 करोड़ की energy sector में इन्वेस्टमेंट के बारे में आप लोगों की क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe- जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।